कद्दू की सबजी तो यहाँ पर बनी रही है, तब तक मैं शाम के नाज्टे के लिए प्यास कट कर लेती हूं, मौसम ठंडा है, तो आज मैं प्यास की पॉकॉडी बनाऊंगी चाय के साथ, पॉकॉडी के लिए आप देख सकते हैं, मैंने प्यास कट कर लिये हैं, और तो फिर मैं उनको दूंगी वह पकाड़ी अगर ज्यादा खा लेंगे तो फिर वह खाना नहीं खाएंगे इसलिए मैं थोड़ा ही बनाऊंगे बहुत हद तक कद्दू पक चुक है आप देख सकते हो और इसको हूं दस से पंद्रा मिनिट तक पकाएंगे मुझे तो यह फोरन वाली सब्जी ही पसंद है कद्दू की मतलब बोलने का मतलब है कि जीरा के फोरन वाली सब्जी कौन आइसे बनाता है सिंपल जीरा वाली सब्जी कमेंट करके जरूर बताईएगा कर दूब की सबजी तो बने ली है अब इसको अब गैस बन कर देती हूं अब इसको ढख देती हूं